मश्रूम सीटी के नाम से मश्हूर सोलन जिला अपनी मश्रूम के क्षेतर में राष्ट्री अंत्राष्ट्री स्तर पर पहचान रखता है लोगों को मश्रूम की खेती के बारे में प्रशिक्षन देने के लिए हिमाचल प्रदेश उद्यान विवाग द्वारा खुंब विकास परियोजना चंबाघाट में पांच दिवसिये खुंब प्रशिक्षन शिविर का आयोजन किया जा रहा है हिमाचल प्रदेश उद्यान विवाग द्वारा सोलन के चंबाघाट स्थित खुंब परियोजना में पांच दिवसिये खुंब प्रशिक्षन शिविर का आयोजन किया जा रहा है इसमें प्रशिक्षों को खुंब उत्पादन तकनीक पर संपूर्ण जानकारी विविन विशे विशे शग्यों द्वारा दी जा रही है बेरोजगारों की भीड में इस तरह के प्रशिक्षन शिविर से युवा अपना व्यवसाय अपना सकते हैं जिसे वे खुद स्वावलंबी बनकर औरों को भी रोजगार दे सकते हैं इसके लिए सरकार द्वारा 6-8 लाग तक की सबसीडी का भी प्रावधान किया गया है खुम का प्रशिक्षन ले रहे प्रशिक्षों ने बताया कि उन्हीं यहां पर खुम की नवीनतम जानकारीं की जानकारी मिल रही है उन्हें बताया कि इससे वे अपना स्वरोजगार स्थापित कर अच्छी आमदनी कमा सकते हैं उद्यान विवाग के विशे विशे शग्ये रतन सिंग ठाकुर ने बताया कि इस प्रशिक्षन शिविर में सोलन सहीत विभिन पांच जिरों की पचास प्रशिक्षू खुम के बारे में प्रशिक्षन ले रहे हैं उन्होंने बताया कि उनके विवाग का मुख्य उद्देशे लोगों को अधिक से अधिक खुम की खेती की बारे में जानकारी देना है ताकि बढ़ती बेरोजगारी में युवास्वाव लंबी बनकर अच्छी आमदनी कमा सके सुलन जीला के अत्रिक्त चार जीलों के और भी प्रतिवागी भाग ले रहे हैं और लगवग पचास प्रतिवागी जो है इस प्रिश्रिक्शन प्राप्त कर रहे हैं हमारा उद्यान विवा का हमेशा से यही मकसद रहा है, मोटिव रहा है कि हम किसानों को खुम की खेती की और अकरशित करें, प्रेरित करें क्योंकि खुम एक ऐसा वेवसाय है, यह इंडोर है, इंडोर एक्टिविटी है यहां पर जो भी हमारे बाहरी फसले होती है, उनको नुकसान जो होता है, वो इसमें बचाओ हो जाता है और हमारे बहुत से हीवक या बेरोजगार हीवा किसान भाई बहने जो हैं, वो रोजगार के तलाश में इदर उदर बठकते रहते हैं लेकिन खुंब एक ऐसा विवसाय है कि वो इसको अपना कर अपना सोरोजगार अपना सकते हैं ब्यूरो रिपोर्ट सिटी चैनल सोलन